Hello guys, welcome back to another video. Guys, अगर आपके पास Axis Bank का कोई भी credit card है तो आप उसका bill payment कैसे कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में देखेंगे कि आप अपने credit card का bill payment कैसे करना है। बहुत ही आसान तरीका से यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ, तो ज़्यादा कन्फ्यूज़न होने की ज़रूरत नहीं है और आप वीडियो के लास्ट तक बने रहे तो आप देख पाएंगे कि credit card का बिल Axis Bank का कैसे पे करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले क्या करना है आपको, मैं यहाँ पे जो तरीका सबसे आसान तरीका बताने वाला हूँ, तो उसके लिए जो है ना सबसे आसानी से अगर bill payment कहीं से होता है वो तो एक्सिस मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन से होता है। तो ठीक है, तो यहाँ पे मोबाइल बैंकिंग का जो एक्सिस का मोबाइल बैंकिंग है उसको ओपन कर लेंगे, लॉगिन हो जाएंगे। जो एम पिन डाल के रखे हुए हैं वो एम पिन डाल के लॉगिन हो जाते हैं। लॉगिन होने के बाद यहाँ पर आपको नीचे जाना है या फिर राइट साइड नीचे में थ्री डॉट दिखेगा, उसको क्लिक करिएगा तो credit card का ऑप्शन आ जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं credit card का ऑप्शन आ चुका है। तो credit card के ऑप्शन पर आने के बाद credit card वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद जो है यहाँ पे आपके पास जो भी credit card रहेगा वो यहाँ पे शो हो जाएगा। जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पे मेरे पास दो credit card है, Axis Bank का मेरे पास दो credit card है। तो यहाँ पे मैं flipkart axis bank credit card है उसका bill payment करके दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पे क्या करना है, जो भी कार्ड का आपको बिल पे करना है उस कार्ड को आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्या होगा कि वो कार्ड का डिटेल आ जाएगा। उसके बाद उस कार्ड में लेटेस्ट मंथ में यानी करंट मंथ में कितना बिल आया है आपका वो यहाँ पे शो हो जाएगा। तो चलिए हम इसको देखिए, यहाँ पे आप जैसा कि देख पा रहे हैं, देखिए यहाँ पे मेरा आठ हज़ार नौ सौ अट्ठासी रुपया बिल आया है, पॉइंट एट थ्री भी बोल सकते हैं उसको, पैसा भी ऐड कर लीजिए। तो देखिए इसको पेमेंट करने के लिए क्या करना है, पे नाउ का ऑप्शन मिलता है, पे नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, लोडिंग लेगा, आपको इंतज़ार करना है यहाँ पे। अब आपके सामने इस तरह का इंटरफेस खुल के आएगा। अब यहाँ पे देखिए दो चीज़ें हैं, यहाँ पे लास्ट बिल्ड ड्यू लिखा हुआ है, उसके बाद मिनिमम ड्यूज। तो कभी भी आपको मिनिमम ड्यू को क्लिक नहीं करना है, जो भी लास्ट पेमेंट रहेगा यानी लास्ट बिल रहेगा उसी को क्लिक करना है। उस पर क्लिक करके कंटिन्यू करिएगा। तो देखिए यहाँ पे credit card का डिटेल आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा हुआ रहेगा कि आपने जो है फुल पेमेंट के लिए सिलेक्ट किया है, बहुत अच्छा। तो यहाँ पे कंफर्म एंड पे का ऑप्शन है, ठीक है, उसको क्लिक करेंगे। अब आपके मोबाइल बैंकिंग का जो एम पिन आपने लगा रखा है वो एम पिन फिर से यहाँ पे मांगेगा। उसके बाद एम पिन जैसे ही डालेंगे, अब यहाँ पे देख सकते हैं पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है, जैसा कि देख पा रहे हैं। तो अब यहाँ पे देखिए पेमेंट सक्सेसफुल हो गया, तो यहाँ पर एक कन्फ्यूज़न है। कन्फ्यूज़न क्या है मैं वो भी बता देता हूँ। जैसे ही फिर आप credit card वाले सेक्शन में जाएंगे तो यहाँ पर जो आपका बिल रहेगा लास्ट मंथ का, करंट मंथ का, वो बार बार शो होगा, पे नाउ पे नाउ करने के लिए बोलेगा। मगर आपको चेक क्या करना है, आपको अपना आउटस्टैंडिंग अमाउंट चेक करना है कि हमारा आउटस्टैंडिंग अमाउंट जो कम हुआ है या नहीं हुआ है। उसके बाद जो है क्रेडिट लिमिट बढ़ा है या नहीं बढ़ा है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे बार बार बताएगा कि आपका लास्ट बिल अमाउंट इतना है, आप उसको पे करिए। जैसे कि देख पा रहे हैं यहाँ पर पे नाउ का ऑप्शन है और जो अमाउंट मैंने पे किया वो बार बार शो।